बेनों भायों, लोग तंत्र में अभी ब्यक्ति की स्वतंत्रता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ब्यक्ति का टिपणी करके, हम अनावस्य खुरूप से मात्री सक्ति का अप्मान करें, ये हमारा समाज कभी स्वीकार नहीं कर सकता। कभी स्वीकार नहीं कर सकता, विचारों से सहमति ये सहमति हो सकती है, हमें ब्यक्ति कद रूप से कोई ब्यक्ति पसंद हो नहों, लेकिन हम कला को, संस्कृति को, राश्टियता को, या किसी जाती को तार्गेट नहीं कर सकते। और अगर कोई करने का प्रियास कर रहा है, तो अपनी ने खटा सुएम खोद रहा है। ये तो हमारी मतुरा ब्रिंदावन की भूमी तो कला की भूमी है। भगवान कृष्ण के बारे में कहा जाता है, हमारे कृष्ण कनया के बारे में कहा जाता है, कि नहोंने सोला कलाओं के साथ ही अपना उतार लिया था। जब सोला कलाओं के साथ संपूर कलाओं के साथ अवतार लिया था, तो कला का सम्मान करने का इससे अच्छी भूमी दूसरी कौन हो सकती है। और इसलिए बारत की सिने जगत की सबसे सुभख्यार अदाकार के रूप में, जिना ने अपनी कला और अपनी प्रत्वा के मात्यम से भारत की परंपरा को, भारत की संस्कृति को, भारत की सिने जगत को, भारत की परंपरा कत परंपरा और संस्कृति की कला को, बैस्विक मंच पर स्थापित करने में अपना पूरा जीवन लगा दिया हो। और जिसके मनचन को देखने के लिए आज भी लाखों लाख लोग जुड़ते हैं चाहिवे कंगा की प्रस्तुती हो, चाहिवे मीरादाई की प्रस्तुती हो, ऊस कला का सम्मान कौन भारतिय नहीं करेगा? कौन भारतिय नहीं करेगा और यह अभी अगर कॉंग्रेसियों को बुरा लगता है तब तो उनको भगवान भी अब बचा पाएगा कि नि बचा पाएगा यह मुझे स्वेम उनके संथे होता है